नमस्कार जोहार जहार जहारखन का एक मात्र सरकारी न्यूज चैनल किलीर न्यूज में आपका स्वागत है समस्या किसान से जुड़ा हो या हो पारा सिक्षकों का मुद्दा हर ख़बर पर होगी हमारी पहनी नजल सभी ख़बर सिलेक्टेट और काम की है तो वीडियो के अंतक बने रहे हैं साथ ही आप न्यूज को किस गाउं या सर से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताइए आज का लाइक है में 100 रखते हैं उमीद है कि आप इसे पूरा करेंगे और रोजाना पंचाज चुनाओ का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकन को ब्रिश करें तो चलिए जानते हैं आज का मुख्य समाचार पूर्ण लोगडाउन का सक्ति से पालन करने की हिदायत जामताडा के फतिपूर पूलिस ने बाजार में माइकिंग कर दुकानदारों समेथ आम लोगों को पूर्ण लोगडाउन की जनकारी दी कहा कि सनिवार साम से रभीवार तक पूरी तरह से लोगडाउन रखने की घोसना सरकार ने की है इस दोरान आवेसक सेवाओं को छोड़ कर सभी परकार की परितिस्टान और बाहन बंद रखने का आदिश दिया गया है पूर्ण लोगडाउन के लिए पूलिस परसासन का सयोग करने की अपिर करते हुए कहा कि कोई भी ब्यक्ति परितिस्टान नहीं खोलेंगे साथ ही चेतानी दिगाई की अगर कोई दुकांदार दुकान खोल कर सामेगरी बेचते हैं पकड़े जाते हैं तो ऐसे लोगों पर सक्त करवाई की जाएगी कोरोना काल में आप घर-घर जाकर सिक्षक लेंगे बच्चों का नमांकन कक्षा एक में नमांकन के लिए उम्रे के अनुसार सुची तियार की जाएगी इसके लिए इसकूल के समंदित सिक्षक घर-घर जाकर नमांकन करना सुनिशित करेंगे यह आदेश जीला सिक्षा पताधिकारी प्रबलाप केस तथा जीला सिक्षा अधिक्षक इंद्र भूसन ने जाड़ी आदेश में कहा कक्षा 5 तथा कक्षा 6 तथा कक्षा 8 से प्रणत होने वाले 7% चात्रों का नमांकन निकरतम इसकूल में कराने का का आगया है कक्षा 6 तथा कक्षा 9 में प्रणत चात्रों को नमांकन की पूर्ण जबाब दही समंदित इसकूलों की होगी नया नमांकन 15 जुन तक पूरा करके बियार सी रिपोर्ट देना है कक्षा 5-6 तक तक कक्षा 8-9 परगामन नहीं होने की स्थिति में समंदित विद्याले का परदादय पक्या बेतर का भुकतान अस्तगित रहेगा नारकन में मानसूख नीदी दस्तग दिन बर होती रही बारिस साहिबगान जीले में सनिवार की अलसुभा मानसू ने दस्तग दे दिये इसे किसानों के चेहरे खिल गए हैं तो नगर परिशत की सपाई ब्योस्ता की पोल खूल गई जगा जगा जल जमा हो गया है शुक्रवार की साम को आसमान में काले बादल बंडरातने लगे थे इससे देकर लोगों ने अनुमा लगा लिया था कि रात में ही बारिस होगी इसी करम में सनिवार अलसुभा से ही बारिस शुरू हो गई रूख रूख कर दिन बार बारिस होती रही इससे मौसम का मिजाज बिल्कूल बदल गया तापमान काफी गिर गया सनिवार की नियूंतम तापमान 26 जिगरी वाधितम 30 जिगरी दर्ज किया गया उधर समय से मानसून आने से किसानों को चेरे पर चमका गई है या आपने भी लिया है किसान समान योजना का लाब हो सकती है करवाई जाने पूरी बाग परदान मंत्री किसान समान निदी योजना का लाब अहरता नहीं रखने वाले सेकलों लोगों ने भी उठा लिया है परता में और दूसरे किस्ट की रासी भी समंदित लोगों ने ले ली है योजना के अनुसार इंकम टेक्स भरने वाले किसान या अन्ने लोग इसका लाब नहीं ले सकते हैं इसके बाब जूद इसके बड़ी संख्या में ऐसे लोगों के ने इसका लाब लिया है लिहाजा केंदर सरकार के अस्तर से ही अब समंदित इंकर टेक्स देने वालों से रासी भसुली की करवाई शुरू कर दी गई है कोडरमा में भी 578 ऐसे लोगों को चिनित क्या गया है जो आयकर दाता है और किसान समान योजना का लाब ले लिया है यात्रियों को जल्द मिलेगी इस जंजर से मुक्ती यो डक्यूमेंट दिखा कर सकते हैं सुकून का सफर अगर आपने कोबिर का ठीका नहीं लिया है तो बगएर किसी अपवापर ध्यान दिये अपना सुलोट बुक करा ले और खूद को सुरक्षित करने के लिए ठीका लगवा ले इसके बहुत फाइदे भी है ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी पूरी समावना है कि आप ट्रेन के सफर में टिका करन सर्टिफिकेट जरूरी हो गया है अगर आपने टिका ले लिया है तो और कुछ जोरत नहीं होया आप कहीं भी जा सकते हैं रेलो इस्टेसन से बाहर निकलते वक्त अपने मॉबाइल क्या इसकी इन आउन कर वैक्सिन सर्टिफिकेट दिका दिजिए इससे दूसरे सहरों में जाने वाले यात्रों को बार-बार होने वाली परसानों से चुटकारा मिल जाएगी क्रिशीव विभा का क्रिशक जगरूता का रतरवाना उपाईग्त बोले बैक्सिन लेने वाले किसानों को बीच वित्रन में प्रात्मिता दे। बैक्सिन लेने वाले किसानों को बिच वित्रन में प्रात्मिता देब। जारकन में ठोकसराब बिक्री के लाइसेंस का नौन रिफंडेबल आविदन सूल के 25 लाक रुपे जाने क्या है खेल जारकन में ठोकसराब बिक्री का लाइसेंस लेने के नाम पर सिंडिकेट के खेल सुरू हो गया है खेल भी ऐसा जैसा नहीं बलकि फूल फूरूप आपको जानकर हैरानी होगी जारखन सरकार ने इस बार थोक सराब बिक्री का लाइसेंस देने के लिए 25 लाक रूपे का आविदर सुल्क रखा है और वो भी नन रिफेंडेबल मतलब लाइसेंस नहीं मिला तो सराब कारोवरी के 25 लाग रूपे ये पानी में अब ऐसे में ये साफ हो गया है कि लैसेंस पानी की दोड में कौन सामिल होंगे और कौन हीमत नहीं जुटा सकेंगे जारखन में कब एंट्री कर रहा है मानसून कब होगी भारी बारी अगले पांच दिनों तक कैसा रहेगा मौसम का मिजाज मौसम बिग्यानिकों का ये है पुरव अनुमान मानसून में का आए जारखन में मानसूक 9 तक देने को है बंगाल की खाड़ी में बने नीम द्रवा क्यका इस बार समय से पाले मानसून के परवेश करने का अनुमान है मौसम बेग्यानिकों की माने तो कल सनिवार को ही देरात रवीवार राज जिससे मानसूर परवेश कर सकता है 12 जून को दक्षिन मद्या और उतरपूर्वी जीलों में हलके मद्यम्द्धर से बारिस हो सकती है 13 जून को कहीं भारि बारिस हो सकती है अगले पांच जिनों तक जारखन में हलके से मद्यम्द्धर की बारिस हो सकती है खबर देश विदेश और देश की विविन्य योजनाओं से ब्लेक फेंगस की दवा टेक्स फ्री मेडिकल उपकरनों सहीत कई दवाओं का जेस्टी में भारी कट होती GST परिशत की 44 बेटेक में बलेक फेंगस की दवा को टेक्स फिरी कर दिया गया है जबकि कुरोना वैक्सिन पर 5% GST बनाय रखने का फैसा लिया गया है परिशत ने कोबिट समंदी दवा वैक्सिन और अन्य जरूरी बस्तूओं जैसे की एम्बूलेस आधी पर भी GST की दर घटाने का अहम फच्चा लिया गया है केंदर सरकार ने इन सभी आविस्तक बस्तूओं पर लगने वाले GST की कर अलग अलग दरों को जरूत के आविस्तक के अनुसार घटाया है कुरोना वैक्सिन की खुराकों में अधिक अंतराल से संक्रमन का खत्रा ज़्यादा विस्तक बस्तूओं ने क्या आगा कुरोना वैक्सिन के डोज की बीच गैप को लेकर अमिरिका के महामारी एक्सपर्ट डाक्टर एंथनी पाउची ने चेतावने दी है कि उनका कहना है कि वैक्सिन के दो डोज की बीच समय बढ़ाने से लोगों को इन्फेक्शन का खत्रा बढ़ सकता है बिरिटेन में यह देखा गया है डाक्टर पाउची का यह बयान भारत के संदर में भी अहम है क्योंकि सरकार ने पिछले मेहने ही ओभी सील के दो डोज की बीच का गैप दो बार बढ़ा दिया अभी यह आउधी बढ़ा कर 12-16 हपते की गई है इससे पहले यह 6-8 हपते था इससे पहले मार्च में भी गैप 28 दिन से बढ़ा कर 6-8 हपते क्या गया था सरकार का कहाना है कि दो डोज का गैप बढ़ाने से वैक्सिन का असर बढ़ जाए गया जम्मू कसमीर में एक बार फिर आतंक्यों ने सुरक्चा बलो पर हमला किया है इस हमले में दो जवान सहीद हो गए हैं इसके आलाबा दो नागरिक की भी बहुत हुई है मामले में दो पुलिस गर्मी घायल हुए है घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करा गया है जम्मू कस्मीर के सोपोर के आराम पोरा में नाकापर आतंकियों ने पुलिस और CRPF की सयूंगत टीम पर हमला किया कस्मीर के आईजी बीजे कुमा ने बताए कि इस हमले के पीछे आतंकियों का बचना नामुम्किन है आसपास के सभी चेक नाके सिल कर दिये गए है रेटेन में चार हपते टल सकती हैं लॉकडाउन खत्म के निकियोजना ब्राजील में 85,000 ने मामले कुरोना महामारी की तीसरी रहर के आसंका को देखते हुए ब्रेटेन में लॉकडाउन की पूरी तरह खत्म करने की योजना चार सफ़ता के लिए टल सकती है सरकार इस पर विचार कर रही है देश में 21 जून से सभी पावंदियों को खत्म करने की योजना है लेकिन दैनिक मामलों में फिर बड़ोतरी के चलते इस योजना पर संकर के बादल चा गया है ब्रेटेन के कुरोना में डेल्टा बेरेटन के मामले तेजी से बढ़ रहे है साकीब अलहसन को इतने मैचों के लिए क्या गया बैन अंपायर से बहस करने और विकेट पर लात मारने की मिली सजा बंगलादेश किरकेट टीम के स्टार अल्राउंडर साकीब अलहसन ने धाका प्रेमलीक के एक मैच के दोराण मैदान पर जीशतर का बेवार क्या था उसने जेंटलमेन गेम किर्केट में सनफार्व करने का काम किया था अब साकीब के इस बेवार पर बंगलादेश किर्केट बोड ने खड़ा रुक अक्तियार करते हुए उन्हें अगले चार मैचों के लिए बेंड कर दिया आप वो ढाका प्रियम लिख के अगले चार मुकाबले नहीं कहल पाएंगे हालांकि बंगलादेश किर्केट बोड ने इसकी कोई अधिकारी घोसना नहीं की है लेकि मुहमादन इस्पोर्टों कलब किर्केट समीति के अधियक से मसूद उज्जराम ने किरिक वज़े की माधियम से इसकी पुष्टी की है मुसलमानों को लेकर चीन की पोल खोलने वाली भारतिय मुल्की पत्रकार को मिला पुलिजर पुरुसकार असांद सिंज्यांग प्रांद में लाको मुसलमानों को हिरासत में रखने के लक्स से चीन द्वारा गोपनिय तरीके से बनाए गया जेल और अन्य भावनों के बारे में जनकारी सारोजिनिक करने वाली खबरें लिखने वाली भारतिय मुल्के पत्रकार मेगा, राज गोपालन और दो अन्य पत्राकल को इनोवेटिक इन्वेस्टिगेट पत्रकारिता के लिए पुलिजर पुलिजर पुलिसकार दिया गया है बाबा का ढबा के मालिक ने यूट्यूबर से मांगी माफी कहा हुआ चोर नहीं था हमसे चूक हुई है इससे पहले कांता परसाद ने उसके लिए मिले फंड को उन्हीं के नहीं देने के आवरोप में गोरप के खिलाब सिकाय दर्श कराई थी कोबीड-19 की तिस्री लहर आने की समावना प्रबल यूद अस्तर पर हो रही है त्यारिया दिल्ली सियम का कहाना है दिल्ली के मुक्मंत्री अर्विंद केजरिवाल ने संजीवार को कहा कि कोबीड-19 की तिस्री लहर आने की समावना प्रबल है उन्होंने का कि हम हाथ बहां धरकर नहीं बैठ सकते और दिली सरकार इससे निपटने के लिए यूदस्तर पर तियार्यां कर रही है केंद्रे स्वास्त मंतराले के मुताबिक दिली में COVID-19 संकर्वन के 3922 केस एक्टिव है कोई-19 से पिडि दिली के गरिब परिवारों की बेटी का कर्च उठाएगा प्रवेस सच्क परसिब दिली के करीब परिवार के की साधी का करच उठाने के कि गोषणा किया, उन्होंने टूइड किया अगर किसी गरीप परिवार में कामाने वाले ही COVID-19 से मिर्थी हो गई है और बेटी की साधी करनी हो ऐसे परिवारों की बेटीों के साधी का खर्च मैं स्वेम उठाऊंगा सौधी में रहर है 60,000 वैक्षिनेटेड लोगों को ही मिलेगी इस वर्च हज यात्रा की इजाज़त सौधी अरब ने कहा कि महामारी करण इस साल 60,000 लोगों का हज यात्रा पर जाने की अनुमती दी जाएगी और ये सभी देश की भीतर ही होंगे 18-65 आयू वर के COVID-19 टिका करण करवा चुके लोग ही हज में सामिल हो सकेंगे भारत ने कहा था कि हज पर वो सौधी के फैसले का समर्थन करेगा COVID-19 के चलते आनाथ हुए बच्चों को 18 साल की उम्रत तक धाई हजार माप देगी राजस्तार सरकार राजस्तार में COVID-19 के कारण माता पिता या इकुलते जीविद बच्चे माता पिता को खोग जाने वाला अनाथ बच्चों को मुक मंतिरी कोरोना बाल कल्या नियुजना के ताथ ततकाल एक लाक और 18 साल के उम्र में तक धाई हजार रुपया परतिमा दे जाएंगे राजे सरकार ने इन बच्चों को बार्वी तक निसूलक सीख्चा और 18 वर्स पूरे होने पर 5 लाकी एक मुष्थ सहता रासीब देगी कि सेफ के जरीए कोवीड-19 वैक्षिन की उप्लवता की जनकारी दे रही है रिलायंस जिओ रिलायंस जिओ ने वार्ट्सेप चेट्वे क्ये मादें से कोवीड-19 वैक्सिनेशन की उप्लवता को लेकर जनकारी मुहा करना शुरू कर दिया यूजर्स वाट्सेफ नंबर पर 700077007 पर हाई भेजगर उपलव्द सुलोट पता कर सकते हूँ वही वैक्षिनेशन समंदी यह सेवा और मवाईल नेटवर्क के यूजर्स के लिए भी उपलव्द है और इसे सेशन प्रिसेश करने के लिए OTP की ज़रत नहीं होगी आई एस की तैयारी करने वाले चात्रों की फिरी कोचिंग के लिए चात्रविर्थी देंगे सोनु सुद अभीनेता सोनु सुद ने आई एस बने के चाहत रखने वाले चात्रों को फिरी कोचिंग के लिए चात्रविर्थी देने की पहल की है संभवम नामची से शुरुवात इस पहल की घोसना करते हुए सोनु ने ट्विट किया करनी है आईस की तियारी हम लेंगे आपकी जिम्हेदारी सुद चैरिटी फॉंट नेशल के मुताबिक इस्कोलर्शिप के लिए पंजीकरन की तारिक दिम तारिक 30 जून 2000 कैसे है अभी तो बीजेपी से और नेता आएंगे मुकूल राय के दोबारा टीमसी में जोईन करने पर ममता बनर जी पसीम बंगाल के मुक्वंती ममता बनर जी ने सुक्रवार को बीजेपी छोड़कर दोबारा टीमसी में सामिल है मुकुल राय का स्वागत कुरते हुए का कि आने वाले दिनों में बीजेपी के और नेता भी पार्टी से जुड़ेंगे बकवल ममता उन लोगों पर विचार नहीं कर रहे हैं जिन्हों ने पार्टी को अलोचना की और चुनाओ से पहले बीजेपी के रुपए के लिए धोका देते हुए कहा की टीके के बरवादी को एक परतिशत से कम रखे का लक्षक बिल्कुल भी और वास्तुविक नहीं है बकॉल सरकार बैक्सिनेटर को सलाक है कि वह परतेग सीसी को खोलने की तारिक समय नोट करें और सभी खुली सीसी को खोलने के चार घटे की वितर इस्तमा हुआ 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 है